हेलो प्रेंट्स, वेलकम टो माय चैनल, जीनियस मॉम्स ग्रूप आज मैं आपको इंग्लिश टुड़े ये मैगजिन का रिव्यू बताने वाली हूँ ये इंग्लिश टुड़े मैजिन बहुत ही helpful होती है बच्चों की इंग्लिश इंप्रूब करने के लिए जैसे आपका बच्चा अगर फिफ शिक्स ग्रेड में है तो मैं आपको सजेस्ट करूँ कि अगर आप इसे इंग्लिश ओलम्पियार ये स्पैलिंग भी या कोई भी इंग्लिश से डिलेटेड कॉंप्टिशन में पार्टिसिपेट कराते हैं तो ये बहुत अच्छी मैगजिन है इसका प्राइज भी बहुत कम है रूपीस 20 अब देख सकते हैं कि इस मैगजिन में कौन-कौन सी इडियम संदर यूजे प्रनांसियेशन तिंक इट अवर वर्स कन्फ्यूज मिस्यूज कोटेशन अब्रिवियेशन लेंग्लिज गेम्स में अंदर भी आपको बता देती हूँ इसमें आप दे सकते हैं कि कैसे यूज करना है फैरसेस को इसमें बताया गया है फिर इसमें प फिर वर्ब की पीरामीट कैसे बनते है उसकी एक्सेसाइज बच्चों के लिए फिर ग्रामर प्रैक्टिस का भी स्टेक्शन दिया गया है simple terms यहां पैसेज दिया गया है कि बच्चों को questions वगेरा दिये गए है यहां पे भी fill in the blanks grammar है यहां पे एक और exercise है visit to hill station paragraph है इसमें भी fill in the blanks करना है अब नीचे के exercise 3 देखे change the voice of the following sentence लगवक इसमें सारी exercise हर चीज आपको मिल जाएगी आप हर मन्त में से बाए कर सकते हैं बच्चों को practice के लिए दे सकते हैं यहां देखे यह वर्ड का अंटोनीम बच्चों को बताना है अब यहां पे give the past tense of the following verb close test personal questions day to day conversation जैसे आपका बच्चा self study बहुत अच्छे से करता है तो मैं सजेस्ट करोगी कि आपका बच्चों को यह exercise करने के लिए यह magazine खरी दिए फोर्मेशन आफ फ़र्ड यहां यहां पे जैसे बच्चों की बुक्स आती है उसकी भी बुक रिव्यू दिये गए है इसमें जैसे यहां पे सैंस और सैंसिबिलीटी बुक है तो इसका भी रिव्यू इसमें दिया गया है same word used as different parts of speech preposition की exercise vocabulary की exercise finding error यह sentence ने आपको error find out करना है idioms and their use जिज pronunciation abbreviation यहां पे quiz टाइम भी दिया गया है language games आप देख सकते हैं इसमें बहुत ज्यादा मतलब जैसे आप बच्चों को इंगेज करना चाहते हैं टीवी से दूर रखना चाहते हैं तो आपको बहुत सारी exercise मिल जाएगी जो बच्चों के लिए बहुत benefit है आगे भी college के time भी मतलब यह काफी help करेगा बच्चों को chain words, literature, what if, can you remember अब यहाँ पर answer corner दे जाएं अब यहाँ पर answer corner दे जाएं अब जो exercise से उसके answer list भी back में दी गई है आप देख सकते हैं तो आप बच्चों को वर्कषिट से दे सकते हैं करने के लिए कि बार में खुछ check भी कर सकते हैं बहुत ही अच्छी बुक है जेखे, pronunciation का भी इसमें सारा answer list दी गई है सारी exercise के answer list है इसकी help से बच्चों की vocabulary, grammar, बहुत improve हो सकता है spelling भी competition में भी बहुत काम आएगी even English Olympiad भी friends if you like my video please subscribe to my channel thank you